Hello friends, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए ये खूबसूरत से baby shoes लेकर आई हूँ। ये शूज़ एक साल से लेके डेढ़ साल के बच्चे को इजीली आ जाएंगे और ये बनाने बहुत ही आसान है और बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इन baby shoes के लिए हमने इकतालीस फंदे 41 स्टिचेस लिए हैं। फंदे डालकर हमने पहली सिलाई रॉन्ग साइड से उल्टी साइड से उल्टी बुनाई करनी है। अब हम ये सीधी साइड आ गए, सीधी साइड से भी हम सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। हमने सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करना है और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करना है। ये हमने उल्टी उल्टी छः सिलाइयाँ बना ली हैं और ऐसे करके हमारी ये तीन धारियाँ हैं, एक दो तीन। अब हम दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे और डिज़ाइन डालेंगे। तो हमने और हम डिज़ाइन डालेंगे। तो ये हमने देखिए दूसरे रंग का वूल अटैच किया और ये हमने उल्टा बुनाई करना है। एक फंदा हमने उल्टा बुनाई किया, फिर इस धागे को हमने नीचे की तरफ करके ये अब ये रेड रंग से हमने लाल रंग से एक फंदा उल्टा, फिर हमने ये लाल धागे को नीचे किया, फिर ये ऑफ वाइट धागे से बुनाई करना है। एक फंदा हमने ऑफ वाइट से बुनाई किया, फिर हमने एक फंदा इस फंदे को देखिए इस धागे को हमने नीचे की तरफ कर दिया। अब ये धागा हमारा ऊपर की तरफ आ गया। एक फंदा लाल बुनाई किया, फिर हमने इस धागे को नीचे किया, इस धागे को ऊपर लाकर एक फंदा हमने ऑफ वाइट बुनाई किया। देखिए ऐसे हमने ये सारी सिलाई बुनाई करनी है। हमारा एक फंदा हमने लाल बुनाई करना है और एक फंदा हमने ऑफ वाइट बुनाई करना है। ये देखिए हमने ये सारी सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए। रॉन्ग साइड से आप ध्यान से देखिए, सफ़ेद फंदा हमने सफ़ेद धागे से बुनाई करना है और लाल फंदा हमने लाल धागे से बुनाई करना है। तो ये देखिए वाइट फंदा हमने ऑफ वाइट धागे से बुनाई किया, ये हमने ऐसे सीधा बुनाई किया। फिर हमने इस धागे को नीचे की तरफ ऐसे देखिए ये नीचे कर लिया, ये धागा हमारा ऊपर की तरफ आ गया। अब हमने ये लाल फंदा सीधा बुनाई किया, फिर हमने इस धागे को देखिए ऐसे ये नीचे की तरफ हो गया, ये धागा हमारा ऊपर की तरफ आ गया। ये देखिए ये हमारा नीचे की तरफ चला गया, ये धागा हमारा ऊपर की तरफ हो गया। ये हमने फंदा सीधा बुनाई किया। फिर ये देखिए ये हमने इसको नीचे की तरफ ऐसे, ये धागा हमारा ऊपर की तरफ आ गया, ये हमने ऐसे सीधा बुनाई किया। ऐसे ऐसे ही हमने ये सारी सिलाई बुनाई करनी है और ये हमने सारे फंदे सीधे बुनाई करने हैं।
ये देखिए, ये हमने शूज़ के ऊपर डिज़ाइन डाल लिया। अब हम ये ऑफ वाइट धागे को काट देंगे। अब हम ये सीधी साइड से ये सारी सिलाई हम सीधी बुनाई करेंगे और ये हम फर्स्ट कलर से बुनाई करेंगे, रेड रंग से। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड, ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए, राइट साइड। अब हम जाली बनाएंगे डोरी डालने के लिए। तो हमने ये पहला फंदा उतार लिया, एक फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। हमने धागे को ऐसे सिलाई पे घुमाना है और ये दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे ऐसे। ये देखिए यहाँ पर हमारी जाली बन गई। फिर हमने धागे को सिलाई पे ऐसे घुमाना है, दो फंदों का एक फंदा बनाना है। फिर धागे को सिलाई पे घुमाएंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे।
फिर से धागे को सलाई पे घुमाएंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागे को सलाई पे घुमाएंगे। ऐसे ही अब हम ये सारी सलाई कंप्लीट करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई कर देंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड, ये सारी सलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए। अब हम शू का मिडल पार्ट, बीच का भाग बनाएंगे। तो हमने ये कैसे बनाना है, ये हमारे इकतालीस फंदे हैं टोटल। बीस बीस फंदे हम दोनों साइड रखेंगे और बीच में हमारा एक फंदा रहेगा। तो अब हम ये कैसे बनाना मैं आपको बताती हूँ। तो हमने पहले बीस फंदे सीधे बुनाई करने हैं। तो ये हमारा एक फंदा हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। ये हमने बीस फंदे बुनाई कर लिए। अब हम फंदे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक ऐसे धागा सलाई पे ऐसे घुमाया, एक फंदा सीधा बुनाई किया, यहाँ पर हमने एक फंदा बढ़ा लिया, फिर से हमने धागा सलाई पे घुमाया और अब हम ये बीस फंदे सीधे बुनाई करेंगे। ये बीच में हमारा यह एक फंदा था, ये इक्कीसवां फंदा था। तो अब यहाँ के बीस फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे। ये देखिए हमारे बीच में ये दो जाली बन गई और दो फंदे हमारे दोनों साइड से एक एक फंदा बढ़ गया। अब ये हम सारे फंदे सीधे बुनाई कर देंगे।
अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे, उल्टी साइड से हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे। अब ये देखिए फिर हम सीधी साइड आ गए। यहाँ पर देखिए हमारी ये दो जाली बन गई। पहले हमने 20 फंदे बुनाई किए थे, अब हम 21 फंदे बुनाई करेंगे। ये देखिए ये हमारा बीच में यहाँ पर फली बन गई। तो अब हम 21 फंदे बुनाई करेंगे। ये देखिए हमने 21 फंदे बुनाई कर लिए। ये बीच में हमारे ये बीच का फंदा आ गया। तो अपने धागे को सलाई पे ऐसे घुमाया, एक फंदा सीधा, फिर से हमने धागे को ऐसे सिलाई पे घुमाया और ये 21 फंदे यहाँ पर हमने ये सारे सीधे बुनाई करेंगे। यहाँ पर हमारे ये देखिए दोनों साइड से हमने एक एक फंदा बढ़ा लिया और उल्टी साइड की हमने सारी सिलाई उल्टी ही बुनाई करनी है। और हमने हर बार बीच में से एक एक फंदा बढ़ाते जाना है।
और फिर हम सीधी साइड आ गए, अब फिर फंदे बढ़ाएंगे और फंदे हमने ये देखिए बीच में से बढ़ाने हैं। ये एक फंदा जहाँ पर हमारी ये फली बन गई, इसके दोनों साइड हमने एक एक फंदा बढ़ाते जाना है और हमने तब तक फंदे बढ़ाने हैं जब तक हमारी सिलाई पे ये दोनों साइड 28-28 फंदे हो जाएंगे और बीच में हमारा एक फंदा रहेगा। तो अब मैं आपको इतना ये कंप्लीट करके बताती हूँ। ये हमारे शूज़ का बीच का भाग कंप्लीट हो गया है। ऐसे करके देखिए हमने यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, ये आठ जालियाँ हमने बना ली हैं और दोनों साइड हमने बनाई हैं। और अब हमारे 28 फंदे इस साइड हैं और 28 फंदे हमारे इस साइड हैं और बीच का हमारा ये एक फंदा। अब हम एक सिलाई सीधी बुनाई करेंगे। अब हम कोई जाली नहीं बनाएंगे और कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे। तो ये हमारी सीधी साइड है, तो हमने ये सारी सिलाई सीधी बुनाई करनी है। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए। रॉन्ग साइड की हम सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए। अब हम ऐसे ये हमने पहले डिज़ाइन वाली रो बनाई थी, अब हम ये डिज़ाइन डालेंगे यहाँ पर। हम दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे ऐसे। इस धागे को हम नीचे की तरफ कर देंगे और इस धागे से हम बुनाई करेंगे। फिर हमने इस धागे को नीचे करना और इस धागे से हम उल्टा बुनाई करेंगे। फिर हमने इसको नीचे धागे को किया और इस धागे से हमने बुनाई किया। ये देखिए, अब हमने ऐसे ही ये सारी सिलाई बुनाई करेंगे।
अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए। रॉन्ग साइड से अब अब हमने ये देखिए, पहला फंदा हमने ये ऑफ़ वाइट से सीधा बुनाई किया। फिर हमने इस धागे को नीचे की तरफ़ कर देना है और ये लाल वाला धागा हमने ऊपर की तरफ़, अब ये लाल फंदा सीधा बुनाई किया। फिर हमने इस धागे को नीचे की तरफ़ कर देना और ये फंदा हमने ऑफ़ वाइट धागा हमने ऊपर की तरफ़ करके इस फंदे को सीधा बुनाई किया। फिर हमने ऐसे रेड फंदे को एक बार हमने लाल फंदे को बुनाई करना है और एक बार हमने ये ऑफ़ वाइट फंदे को बुनाई करना है और हमने ये धागे को नीचे की तरफ़ करके दूसरे धागे को हमने ऊपर की तरफ़ करके इसको बुनाई करना है। ये देखिए, ये अब हमने डिज़ाइन बना लिया। अब हम ये ऑफ़ वाइट धागा काट देंगे। अब हम ये रेड रंग से सारी सिलाई सीधी बुनाई करेंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड, ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे।
अब हम राइट साइड आ गए, सीधी साइड। अब हम ये सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड, ये सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करेंगे। अब ये शू का हमारा नीचे का पार्ट भी कंप्लीट हो गया। ऐसे करके हमने उल्टी उल्टी ये नौ सलाइयाँ बुनाई की हैं और ये हमारी एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पाँच धारियाँ हैं। अब हम उल्टी साइड से शू को बंद करेंगे। तो हमने ये अब रॉन्ग साइड से अब हम शू को बंद करने जा रहे हैं। तो हमने ये ऐसे दो फंदों का एक फंदा बनाना है ऐसे। फिर हमने इस फंदे को सलाई पे लेना है, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाना है और ये हमने उल्टा ही बुनाई करना है। फिर से इस फंदे को सलाई पे लिया, दो फंदों का एक फंदा बनाया। ऐसे अब हम ये सारे फंदे बंद करेंगे। अब हम यहाँ से धागे को काट देंगे। और इसको बंद कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया। अब हम इसकी सिलाई करेंगे।
तो हमने ये सीधी साइड ऊपर की तरफ रखेंगे और ये हमारी उल्टी साइड अब ऊपर आ गई। तो अब हम यहाँ से इसको सारा सिलाई करेंगे और यहाँ से हम इसको राउंड सिलाई करेंगे। अब हम सिलाई करने जा रहे हैं। हमने यहाँ से इसको ये पहले हम यहाँ पर पक्का कर लेंगे। अब हम यहाँ से इसको राउंड सिलाई करेंगे। तो हम इसको ऐसे पास पास ये देखिए, ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया। अब हम यहाँ पर डोरी डालेंगे और ये हम साइड डोरी डालेंगे। ऐसे इन खूबसूरत से शूज़ को आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।